दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। यूपीएससी का एग्ज़ाम हो गया है और अब बारी है upsc epfo की। upsc epfo में लेबर लॉ के साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है, वो है अकाउंट्स। अकाउंट्स के अगर आपको बेसिक्स पता हो, आप 10 से 15 क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, अकाउंट्स के बेसिक हर किसी को नहीं पता होते, जिसने कॉमर्स पहले नहीं पढ़ी हुई है, अकाउंट्स पहले नहीं पढ़ी हो, उसके, उसको थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। बट नहीं, आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ, जिससे आप पाँच क्वेश्चन देख सकते हो। और इसी तरीके से हम अकाउंट्स के बेसिक्स को देखेंगे, जिससे आप जो है अकाउंट्स को आसानी से सॉल्व कर सकते हो पेपर में। ठीक है, तो देखिए आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स को। ठीक है, कितने टाइप के अकाउंट्स होते हैं। दो तरीके के अप्रोच हम अकाउंट्स में देखते हैं, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स में देखते हैं। एक होता है ट्रेडिशनल अप्रोच, ठीक है, और एक होता है मॉडर्न अप्रोच। ट्रेडिशनल अप्रोच में भी आपको दो तरीके के अकाउंट देखने को मिलते हैं, एक होता है पर्सनल अकाउंट्स और दूसरे होते हैं इम्पर्सनल अकाउंट्स। पहले देखते हैं पर्सनल अकाउंट्स को। पर्सनल अकाउंट्स में तीन तरीके की चीज़ें आप देखते हो, उन तीनों अकाउंट्स को जो है पर्सनल अकाउंट्स ही कहते हैं। पहला अकाउंट होता है natural personal account. Natural person कौन होता है? नेचुरल पर्सन आप और मैं, ठीक है, जिसको भगवान के द्वारा बनाया गया है वो नेचुरल पर्सन है, ठीक है। कोई भी हो सकता है, इंडिविजुअल हो सकता है, इंडिविजुअल हो सकता है, रोहन, सोहन, गीता, मोहन, ये सब ये पर्सनल अकाउंट्स हैं, ठीक है, नेचुरल अकाउंट्स हैं। फिर आते हैं आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट। आर्टिफिशियल क्या होता है? जिस पर्सन को किसी लॉ के द्वारा क्रिएट किया गया हो वो आर्टिफिशियल पर्सनैलिटी हो जाती है। जैसे कि कोई फर्म हो गई, कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी हो गई, कोई भी क्लब हो गया, ये आर्टिफिशियल पर्सनल है। अब इनके जो अकाउंट होंगे वो आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट में आएंगे। फिर उसके बाद होते हैं representative personal account. Representative personal account होते हैं किसी ग्रुप ऑफ पर्सन के अकाउंट, ठीक है, या फिर किसी थर्ड पार्टी के अकाउंट, जो किसी थर्ड पार्टी से रिलेटेड हो, ग्रुप ऑफ पर्सन से रिलेटेड हो, तो वो होते हैं रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट्स। तीन तरह के पर्सनल अकाउंट होते हैं और तीनों, अगर इन तीनों में से आपको कोई भी दिखे वो सब एक ही हेडिंग के अंदर आते हैं, वो है पर्सनल अकाउंट्स, ठीक है, आप समझ गए होंगे। दूसरे आते हैं इम्पर्सनल अकाउंट्स। इम्पर्सनल अकाउंट्स क्या होते हैं? इसमें दो ही टाइप के अकाउंट्स जो आपको याद रखने हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक होता है, अब रियल अकाउंट में क्या आता है? रियल अकाउंट में आती हैं आपकी असर्ट्स, चाहे वो टेंजिबल हो चाहे वो इंटेंजिबल हो। अब ये टेंजिबल इंटेंजिबल क्या होता है? टेंजिबल असर्ट्स वो असर्ट्स होती हैं जिनको आप देख सकते हो, जिनको आप छू सकते हो, जैसे लैंड हो गई, मशीनरी हो गई, प्लांट्स हो गए, तो ये क्या है आपके टेंजिबल असर्ट्स हैं। कैश हो गया। इंटेंजिबल असर्ट्स क्या होती हैं? जिन्हें आप छू नहीं सकते, जिन्हें आप देख नहीं सकते, जैसे गुडविल, ठीक है, पेटेंट, ट्रेडमार्क, ये इंटेंजिबल असर्ट्स हैं। और ये दोनों तरह की असर्ट्स आती हैं। अगर किसी इसके बारे में बात हो रही हो, टेंजिबल या इंटेंजिबल असर्ट्स के बारे में, ये सब किस में आएंगी? आपकी आएंगी रियल अकाउंट में, ठीक है। अब बैंक, बैंक में आपका पैसा रखा होता है, बट ये बैंक किस में आएगा? बैंक आपका आएगा पर्सनल अकाउंट में, ठीक है, पर्सनल अकाउंट में आपका बैंक आएगा, क्योंकि जो पैसा रखा है वो मेरा है।
ठीक है, अब दूसरा अकाउंट कौन सा होता है? दूसरा होता है जी नॉमिनल। नॉमिनल में क्या आता है? रेवेन्यू और एक्सपेंसेस आते हैं आपके नॉमिनल में। रेवेन्यू और एक्सपेंसेस यानी कि कोई भी चीज़ आपने कमाई वो भी इसमें आएगा, कोई भी चीज़ आपने खर्च की वो भी इसमें आएगा। तो इनकम और एक्सपेंडिचर किसमें आते हैं? नॉमिनल अकाउंट में आते हैं। इनकम और एक्सपेंडिचर कैसे? जैसे कि आपने कोई सैलरी दी, इससे क्या हुआ आपका एक्सपेंस ही तो हुआ। कोई वेजेस पेड की, उससे क्या हुआ? एक्सपेंस ही तो हुआ। परचेसेस अकाउंट हो गए, इंटरेस्ट पेड अकाउंट हो गए, सेल्स अकाउंट हो गए, ये सारे ही आपके नॉमिनल अकाउंट में आएंगे, जिससे आपका कोई रेवेन्यू हो रहा हो या जिससे आपका कोई एक्सपेंसेस हो रहा हो, वो आपके नॉमिनल में आएंगे। दो चीज़ें हमेशा याद रखना, रियल में और पर्सनल में, ठीक है। रियल में आएंगी असेट्स और जो नॉमिनल होगा उसमें आएगी आपकी इनकम और एक्सपेंडिचर। आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं यहाँ पर हाईलाइट करने वाली हूँ वो याद रखनी है। देखिए, आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो याद रखनी है, वो ये है कि अगर आपका कोई नॉमिनल अकाउंट है और उस नॉमिनल अकाउंट में जैसे कोई इंटरेस्ट अकाउंट है और उस इंटरेस्ट अकाउंट में आउटस्टैंडिंग लग जाता है, प्रीपेड लग जाता है या फिर एकर्ड लग जाता है, इन सभी केसेस में वो जो नॉमिनल अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट बन जाएगा। अगर आपका कहीं आ जाए लिखा आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड, अकर्ड, ये सब अकाउंट से आप याद रखिएगा कि ये पर्सनल अकाउंट ही होंगे। तो इतनी बात आपको याद रखनी है कि ये सब पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। अब आप आगे चलते हैं, ये तो आपने समझ लिया। अब हम थोड़े से इसकी प्रैक्टिस करते हैं जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि कौन सा अकाउंट किस में आता है। तो मैं आपको क्वेश्चंस दिखाती हूँ, वो क्वेश्चंस आप वीडियो पॉज करके खुद सॉल्व कीजिएगा और उसका सॉल्यूशन तो मैं आगे की वीडियो में आपको बता ही दूंगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपके क्वेश्चंस हैं, आप ध्यान से देखिए। कैश किस में आएगा, बैंक किस में आएगा, बैंक का तो मैंने अभी आपको बता दिया, आउटस्टैंडिंग सैलरी किस में आएगा, सेल्स किस में आएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें देखिए, आप सॉल्व कीजिए खुद से और फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन तो दिखाई दूंगी, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन तो बता ही दूंगी। चलिए, तो सॉल्व कीजिए अपने आप इसका सॉल्यूशन। और इसका सॉल्यूशन आप देखिए कि पर्सनल अकाउंट में क्या क्या आएगा। बैंक आएगा, आउटस्टैंडिंग सैलरीज आएंगी, आपके जो भी अकर्ड इंटरेस्ट हैं, ड्राइंग्स हैं, कैपिटल है, वो सब पर्सनल अकाउंट में आएंगे। रियल अकाउंट में कैश आएगा, क्योंकि, क्योंकि क्या है ना, कैश असेट्स है आपकी, प्रॉपर्टी असेट्स है आपकी, प्लांट मशीनरी असेट्स हैं, गुडविल असेट्स है आपकी, ठीक है। तो ये रियल अकाउंट में। नॉमिनल में क्या आएंगे आपके, इनकम और एक्सपेंडिचर, सेल्स हो गए, डिस्काउंट रिसीव्ड हो गया, बैड डेब्ट्स हो गए, ठीक है, और परचेस हो गए, बैड डेब्ट्स आपने रिसीव किए हैं, इंटरेस्ट हो गया, ये सारी चीज़ें आपके नॉमिनल अकाउंट में आएंगी। कुछ शब्द ऐसे होंगे जो बहुत सारे बच्चों को समझ नहीं आ रहे होंगे, आप चिंता मत कीजिए, एक वीडियो में आपको अकाउंटिंग के जो टर्म्स हैं ना उनके ऊपर लाऊंगी, आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या-क्या होते हैं।
देखेंगे मॉडर्न अप्रोच को। मॉडर्न अप्रोच में आपके पांच तरह के अकाउंट्स होते हैं। पहला है असर्ट्स अकाउंट। असर्ट्स अकाउंट में आप ये देखोगे कि असर्ट्स अकाउंट में क्या आएगी, आपकी असर्ट्स आएंगी। ये सिंपल सी बात है, नाम से ही पता चल रहा है कि आपकी असर्ट्स आएंगी। लैंड आ गई, बिल्डिंग आ गई, plant, machinery, furniture, patent, inventory, ये सब असर्ट्स हैं, तो ये असर्ट के अकाउंट में आएंगी। लाइबिलिटी अकाउंट में आपको जो भी चीज़ चुकानी है भविष्य में वो लाइबिलिटी हो गई आपके ऊपर। जो भी कोई चीज़ उधारी है, जो कर्जा आपके ऊपर रखा है, वो आपकी लाइबिलिटी है, ठीक है। Lenders, creditors of goods, outstanding expenses, ये सब आपकी लाइबिलिटी हैं और ये सब लाइबिलिटी अकाउंट में आएंगे। Then उसके बाद हम देखते हैं थर्ड नंबर पे, वो है कैपिटल अकाउंट। कैपिटल और ड्राइंग का मतलब क्या है कि कोई मान लीजिए को आपने कोई बिजनेस खोला, आप उस बिजनेस के प्रोपराइटर हुए और प्रोपराइटर जो पैसा लगाता है उस बिजनेस में पहली बार, वो कैपिटल होती है। आप पैसा जो इन्वेस्ट कर रहे हो वो कैपिटल है आपकी। अब उसी पैसे में से आपने जो पैसा निकाल लिया उसको आप ड्राइंग कहते हो। ये सारी चीज़ें किस में आएंगी, कैपिटल अकाउंट में। अब रेवेन्यू अकाउंट होता है। रेवेन्यू अकाउंट में क्या आते हैं, जो भी इनकम और गेन्स आपको हुए हैं, जो भी रेवेन्यू हुआ है वो आएगा आपका रेवेन्यू अकाउंट में। कोई भी सेल्स किया आपने, कोई भी डिस्काउंट रिसीव किया है, कोई इंटरेस्ट रिसीव किया है, ये सब रेवेन्यू अकाउंट में आपके आते हैं, ठीक है। नंबर का अकाउंट होता है आपका एक्सपेंस अकाउंट। एक्सपेंस अकाउंट में क्या आते हैं, आपके जितने भी एक्सपेंसेस या लॉसेस हुए हैं, वेजेस हो गई, परचेसेस हो गई, सेल सैलरी हो गई, डेप्रिसिएशन हो गया किसी भी असर्ट का, डिस्काउंट आपने किसी पे दे दिया, रेंट हो गया, तो ये एक्सपेंसेस हुए आपके। तो ये पांचों ये आपके मॉडर्न अप्रोच के अकाउंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। ये बहुत ईजी थे। रियल और नॉमिनल का फ़र्क याद रखिएगा कि उनमें क्या-क्या आते हैं और वो भूलिएगा भी मत क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।